Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class ten science chapter number five life process का ये जो है थर्ड पार्ट है बच्चों। पहले दो पार्ट आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो, ठीक है। और अगली भी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। तो बच्चों, Life Process का जो फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है उसमें हमने ये सारा चीज़ जो है डिस्कस कर लिया है ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन के बारे में। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। मैं बिल्कुल बेसिकली एनसीईआरटी की आपकी एक एक लाइन को बता रही हूँ, एक एक चीज़ों को बता रही हूँ। इसको पढ़ने के बाद आपको कहीं कोई भी डाउट्स नहीं रह जाएँगे। लेकिन आपको जब मैं पढ़ा रही हूँ ना, उसको समझने के बाद एक बार अपनी बुक ज़रूर पढ़नी है, ठीक है। तो चलिए आज का टॉपिक हमने शुरू करना है हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन से। हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन हमारे एनवायरनमेंट में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म है। जो भी ऑर्गेनिज्म फूड लेते हैं ना, वो क्या करते हैं, अडेप्ट हो जाते हैं अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। मतलब उनका न्यूट्रिशन जो होता है ना, वो डिपेंड करता है कि उनके चारों तरफ कैसा फूड है। जैसा उनको फूड वहाँ पे ऑर्गेनिज्म को मिलेगा वैसा ही वो फूड खाने लग जाते हैं। फॉर एग्जांपल हम अगर लेते हैं कि जो हमारे आसपास फूड जैसे कि, अ, जो है डियर वगैरह है, ठीक है। तो डियर वगैरह क्या है, यहाँ वहाँ चलते रहते हैं, तो चलते रहते हैं, जहाँ जहाँ उनको घास मिलती रहती है वो अपना खाते रहते हैं। इस तरीके से वो अपना न्यूट्रिशन जो है पूरा करते रहते हैं। और इसी तरीके से अगर हम और भी बात करें न्यूट्रिशन की, जैसे काऊ है वो अपने तरीके का न्यूट्रिशन लेता है, उसके आसपास जो मिलता है। लॉयन काफ़ी दूर दूर तक चले जाते हैं, तो ये क्या करते हैं, एनिमल्स को खाते हैं। कुल मिला के जो एनिमल्स हैं उनका फूड डिपेंड किस पे करता है कि उनके आसपास उनको खाने को मिल क्या रहा है। तो जो भी उनके आसपास खाने को मिल रहा है और उसी पे वो क्या करने लग जाते हैं, डिपेंड करने लग जाते हैं, ठीक है। तो सारे some organism break down the food material outside the body. कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं अब फूड से एनर्जी मिलनी है उन्हें, तो वो क्या करते हैं, कुछ ऑर्गेनिज्म तो बॉडी के बाहर ही अपने फूड का ब्रेक डाउन कर लेते हैं जिससे उन्हें एनर्जी मिले, ठीक है। और कुछ ऑर्गेनिज्म हैं जो कि बॉडी के अंदर करते हैं। तो जो बॉडी के बाहर करते हैं उनके एग्जाम्पल है फंगी और ब्रेड मड। मतलब ब्रेड के ऊपर आप देखते हो ना काली काली सी फफूंदी आ जाती है, ठीक है वो। और फंगी वो क्या करती हैं, इनमें एक एंजाइम्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये उसको अपने बॉडी के बाहर ही निकाल देते हैं अपने फूड के ऊपर, और वो फूड को ब्रेक डाउन कर देते हैं और उसके बाद अपनी बॉडी में उसको ले जाते हैं और फिर उनकी बॉडी में जो भी फंक्शन करना होता है फूड को वो करता है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम देखें कि प्लांट एनिमल, अ, मतलब ये क्या होते हैं, न्यूट्रिशन अपना फूड कहाँ लेते हैं, उनको अपनी बॉडी के अंदर ले जाके। मतलब अगर हम ह्यूमन बीइंग की बात करें, एक तो हमने बात की कि जो बाहर बाहर अपने फूड का क्या कर रहे थे, ब्रेक डाउन कर रहे थे, मतलब खाना को पचाना है अगर हमें एनर्जी चाहिए तो वो बाहर ही एंजाइम उसके ऊपर डाल के उसको ब्रेक डाउन करके और उसको फूड लेते हैं, वो डेड डिकेइंग चीज़ें होती है, मतलब सड़ी गली ख़राब चीज़ें, ठीक है। एक तो ऐसे हो गए। दूसरा हम हैं जो कि अपने फूड को अंदर ले जाके डाइजेस्ट करते हैं उसको, ठीक है। और तीसरा अगर मैं बात करूँ तो एक होते हैं पैरासाइट न्यूट्रिशन। पैरासाइट न्यूट्रिशन क्या होते हैं? पैरासाइट न्यूट्रिशन ऐसे होते हैं जो किसी को मारे बिना अपना फूड लेते हैं। जैसे कि आपको ने सुना होगा अमरबेल, एक येलो कलर के थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, लाइज, उसके बाद लीच, टेपवॉर्म, क्या होता है ये जुएं होती है सिर की, सिर में अगर जुएं हो जाती तो क्या होता है, इंसान मरता नहीं है ना, उनके जो ब्लड होता है उसको चूसते हैं और अपना फूड लेते रहते हैं वो। मतलब पैरासाइटिक न्यूट्रिशन हम किसको कहते हैं कि जो बिना डेड हुए किसी को अपने किस जिससे अपना फूड ले रहे हैं उसको मारे बिना उससे फूड ले रहे हैं, उन ऑर्गेनिज्म को हम पैरासाइटिक न्यूट्रिशन, वो ऑर्गेनिज्म जो है पैरासाइटिक न्यूट्रिशन लेते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल कस्कुटा, ठीक है, लीच, टेपवॉर्म। टेपवॉर्म क्या होता है, पेट का केचुआ जिसको हम बोलते हैं। लीच आपने बरसात में देखी होगी, ठीक है, तो वो लीच होती है। समझ आ गया इतना। अब देखो कुछ how do organism obtain their nutrition. अब ऑर्गेनिज्म अपना न्यूट्रिशन कैसे लेते हैं, मतलब खाना ले रहे हैं उसको पचा कैसे रहे हैं ये पूरा। तो सबसे पहले वाले पार्ट में तो हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं। ऑर्गेनिज्म में तो ये भी आते हैं ना जो सिंगल सेल होते हैं, तो सिंगल सेल में यहाँ पे अमीबा को सबसे पहले डिटेल में दिया गया है। तो अमीबा क्या करता है, एक सिंगल सेल है, ये फूड को अपनी बॉडी में लेता है। फूड जो है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, वो बॉडी के अंदर ले जाता है और बॉडी के अंदर क्या करता है, फूड को एक, देखो कैसे पूरी प्रोसेस, ये सारी प्रोसेस को मैं आपको डायग्राम से समझाती हूँ, समझ आएगा। तो ये अमीबा देखो यहाँ से, ये अमीबा है यूनिसेलुलर और इरेगुलर शेप होती है। तो यहाँ पर देखो आप, ये यहाँ पर ये ऐसे कप लाइक शेप बना रहा है जिसको बोलते हैं सूडोपोडिया। ऐसे कप लाइक शेप बना के ये क्या करता है, अपने फूड को अपने अंदर ले जाता है और ऐसे ट्रैप कर लेता है। उसके बाद जब ट्रैप कर लेता है तो अमीबा के अंदर एक बीच में न्यूक्लियस होता है, इसके आगे यहाँ पे तो एक लिक्विड भरा होता है जिसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। जब ये फूड को अंदर ले जाता है तो यहाँ पर एक फूड वैक्यूल बना लेता है, उसमें एंजाइम वगैरह डालता है, फूड को डाइजेस्ट करता है और फिर क्या करता है, उसमें से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है वो ले एब्जॉर्ब कर लेता है अपनी ग्रोथ के लिए और वेस्ट मटेरियल किसी भी बॉडी के पार्ट से क्या करता है, अपने बाहर कर देता है। तो इस तरीके से जो न्यूट्रिशन होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होता है। आ, एक मिनट, चैप्टर हो गया आगे, दोबारा से हम इसको वहीं पहुंच जाते हैं पहले।
यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसा जो डाइजेशन होता है वो किसमें होता है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, जैसे कि मैंने आपको बताया अमीबा, और भी होते हैं जैसे कि पैरामीशियम, ये भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है। ये भी इसी तरीके से अपना फूड जो है स्पेशल स्पॉट से लेता है, उसका बॉडी में मूव कराता है और उसको डाइजेस्ट कर देता है, ठीक है। तो ये जो मूवमेंट करता है अपने फूड के लिए उसे हम सीलिया बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है ये टॉपिक, यहाँ से आपके क्वेश्चंस आते हैं, तो वो है आपका न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग। हम जो खाना खा रहे हैं उसके बारे में। तो हम जो खाना खाते हैं वो बेसिकली एक लॉन्ग ट्यूब से होते हुए, माउथ से होते हुए एनस तक एक ट्यूब जाती है। माउथ से लेकर एनस तक एक ट्यूब जाती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है। और ये स्पेशल इसमें अलग-अलग जो है वेरियस पार्ट्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट स्पेशल फंक्शन करते हैं हमारे खाने को पचाने के लिए। तो देखो सबसे पहले ये डायग्राम देख लो, यहाँ से ये हमारे माउथ से एनस तक का जो ये सफ़र है इसको हम क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है। अब इसमें देखो पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, पहले तो इसको देख लो। सबसे पहले माउथ, ये इसको बकल कैविटी भी कहते हैं, इसके अंदर टीथ, टंग सब कुछ आता है। उसके बाद एक ऐसी पाइप सी होती है जिसको एसोफेगस बोलते हैं। यहाँ से फूड फिर जाता है स्टमक में, यहाँ से कुछ जूस वगैरह लेता है और इसको डाइजेस्ट करता है, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारा फूड है कहाँ जाता है, स्टमक के बाद जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन। ये कॉइल करके रखी हुई है ना, ये कहने को स्मॉल इंटेस्टाइन होती है पर ये लगभग छः से सात मीटर होती है, ठीक है। छः से साढ़े छः मीटर भी लिख सकते हो आप, होती है, क्योंकि ये पतली होती है ना इसलिए इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं, ठीक है। इसकी लेंथ पे नहीं, इसकी विड्थ पे है, ठीक है। इसको कॉइल करके ऐसे बीच में यहाँ पर होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद लार्ज, अब स्मॉल इंटेस्टाइन में कैसे डाइजेशन होता है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें लीवर और पेनक्रियाज यहाँ पे हेल्प करते हैं। उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है फूड और उसके बाद एनस के थ्रू वेस्ट बाहर हो जाता है, ठीक है। तो इसी को हम डिटेल पढ़ेंगे, समझ आ गया ना। माउथ से फूड ओइसोफेगस में, स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में एंड आउट। तो ये सारा हमारा एलिमेंट्री कैनाल है। अब इसमें कैसे प्रोसेस होती है वो सारी प्रोसेस हम देखते हैं यहाँ पर। तो क्या होता है, we eat various type of the food, हम अलग-अलग टाइप के फूड खाते हैं, ठीक है। सेम डाइजेस्टिव ट्रैक से होते हुए जाता है और वो क्या करता है, उसको डाइजेस्ट करता है, ठीक है। तो अब इसके लिए क्या है, सबसे पहले आप जब आपका फूड अंदर जाता है तो उसको टीथ क्या करते हैं, उसको चीव करते, क्रश करते हैं, मतलब बारीक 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 करते हैं और उसको सॉफ्ट करते हैं। सॉफ्ट करने के बाद ये क्या हो जाता है, स्मूथ भी करता है, क्योंकि स्मूथ करना है तभी तो आगे ये बढ़ेगा। तो स्मूथिंग करने का काम इसका क्या कौन करता है, माउथ वाटर, जो मुंह में पानी आता है। और ये जो माउथ वाटर होता है, जो लिक्विड होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, सलाइवा।
ठीक है, जो मुंह में पानी आता है उसको क्या बोलते हैं? सलाइवा। सलाइवा कौन सिक्रेट करता है? सलाइवरी ग्लैंड, याद रखना, ठीक है। ये हमारे माउथ में होता है सलाइवरी ग्लैंड, जो कि क्या सिक्रेट करता है? सलाइवा, मीन्स हम जिसको लार बोलते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, जो हमारा फूड होता है कॉम्प्लेक्स नेचर में होता है, उसको थोड़ा सा सिंपल करता है और इसको जो है डाइजेस्ट करता है। थोड़ा सा इसके अंदर क्या डाइजेस्ट कर देता है, इसके अंदर एंजाइम्स होते हैं। एंजाइम्स क्या होते हैं हम पहले पढ़ चुके हैं ना, एंजाइम्स क्या होते हैं। तो ये जो सलाइवरी ग्लैंड है सलाइवा सिक्रेट करती है और फूड में थोड़ा सा जो है वो क्या करती है, डाइजेशन करती है। हम बहुत ज़्यादा नहीं डाइजेशन कहेंगे, लेकिन अब वो डाइजेशन करने के लिए जो एंजाइम यूज़ करते हैं, जिसको हम बायोलॉजिकल कैटलिस्ट या फिर एंजाइम कहते हैं, तो सलाइवा के अंदर जो एंजाइम होता है उसका नाम क्या है, सलाइवरी एमाइलेज, ठीक है। ध्यान से देखते रहो कि जो वाटर होता है, माउथ वाटर जो सलाइवरी ग्लैंड से निकलता है, ठीक है, वो जो उस उसके अंदर कुछ क्या होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, और वो एंजाइम का नाम क्या है, सलाइवरी एमाइलेज। अब सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है, जो हमारा फूड होता है, ठीक है, जो हमारा फूड होता है उसको चेंज करता है। जो कॉम्प्लेक्स, जब हम खाना खाते हैं तो क्या होता है, खाना खाते हैं, फूड प्लांट से लिया, प्लांट में वो फूड कैसा स्टोर करते हैं, स्टार्च के रूप में स्टोर करते हैं। तो वो जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है उस स्टार्च को ये क्या करता है, डाइजेस्ट करता है, और किस फॉर्म में चेंज कर देता है, वो शुगर की फॉर्म में। मतलब अगर हम कहें हमारे खाने का डाइजेशन जो है वो माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। समझ आ गई मेरी बात? अब यह माउथ का रोल सारा समझ आ गया, ठीक है। और उसके बाद क्या करता है, और उसको सॉफ्ट करने में, उसको सलाइवा मिलाने में जो काम करती है वो कौन करता है, हमारी टंग करती है, जो सिर्फ मसल्स की बनी होती है। समझ आया? माउथ में क्या हुआ, टीथ ने पहले चीव किया फूड को, चीव करने के बाद उसमें क्या मिलाया, सलाइवा मिलाया। सलाइवा किसने मिलाया, सलाइवरी ग्लैंड ने मिलाया। अब उसमें उसने क्या किया, स्टार्च को चेंज कर दिया शुगर में। किसने चेंज किया, सलाइवा के अंदर एक एंजाइम था, उस एंजाइम का नाम क्या था, सलाइवरी एंजाइम। क्लियर हो गया इतना पार्ट, ठीक है। अब फूड सॉफ्ट भी हो गया, चीव भी कर दिया। अब वो क्या करता है, आगे ये ओइसोफेगस में जाता है। यहाँ पे कोई काम नहीं है, बस यहाँ से फूड को हमने स्टमक में भेजना है, बस ये काम करता है ओइसोफेगस। अब ऐसा तो है नहीं कि कोई बड़ी सी जो है पाइप पड़ी हुई है और उसमें खाने को डाल दिया और खाना ढम्प से नीचे चला गया कुएं में, है ना, तो ऐसा नहीं होता है। ये पाइप जो होती है ना बहुत पतली होती है, इसमें खाना जब जाता है, हमारा फूड जब जाता है तो ये क्या करता है, ऐसे सिकुड़ता है, ठीक है, ऐसे फैलता है, फिर सिकुड़ता है, फिर फैलता है, सिकुड़ता है, फैलता है, मतलब समझ रहे हो ना मेरी बात। यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट, फिर थोड़ा सा मतलब आ, कैसे बताऊँ मैं आपको, मतलब ये चीज़ दबती है फिर चौड़ी होती है, दबती है चौड़ी होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, इसके अंदर फूड धीरे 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 अंदर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर यही लिखा है कि जब फूड इसके अंदर जाता है तो क्या करता है, वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है, जिससे क्या होता है, फूड आगे पीछे आगे पीछे हो गया, आगे को मूव करता है। तो ये जो मूवमेंट होती है, कई बार ये पूछा जाता है कि मूवमेंट को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं पैरास्टेटिक मूवमेंट। जो ये मूवमेंट कर रहा है फूड को आगे भेजने के लिए, इसे हम पैरास्टेटिक मूवमेंट कहते हैं। अब फूड कहाँ चला गया आपका, अब फूड चला गया आपके स्टमक में, ठीक है। तो स्टमक जो होता है हमारा, माउथ के बाद फूड कहाँ चला गया, स्टमक में। किसके through, food pipe. Food pipe किसको हम बोल रहे हैं, ओइसोफेगस को। स्टमक जो है एक लार्ज ऑर्गन होता है, ये एक्सपेंड हो जाता है जब फूड इसके अंदर जाता है। जब खाना, जब हम पेट भर जाता है ना, हम कहते हैं जब फूड स्टमक में जाता है तो हमारा पेट जो है वो भर जाता है, ठीक है। इसमें जो वॉल्स होती है वो मसल्स की वॉल होती हैं। जब ये फूड इसके अंदर जाता है तो इसके अंदर मोर डाइजेस्टिव जूस होते हैं। देखो अब ये जूस कैसे वर्क करते हैं, इसको ध्यान से पढ़ो। डाइजेशन इन स्टमक, स्टमक में डाइजेशन, अब खाना जब स्टमक में गया तो वो भी डाइजेस्ट होगा। क्या होगा, जो हमारा स्टमक होता है उसमें एक ग्लैंड होती है। पहली ग्लैंड हमारे माउथ में थी, सलाइवरी ग्लैंड। सेकंड ग्लैंड कहाँ है, स्टमक में, जिसको हम क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है आपको तीन चीज़ स्टमक में रिलीज करती है। कौन कौन सी, एक तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज करता है, ठीक है, और एक पेप्सिन रिलीज करता है, और दूसरा तीसरा जो है म्यूकस। तीन चीज़ याद रखो। जो स्टमक होता है उसमें एक ग्लैंड होती है जिसको गैस्ट्रिक ग्लैंड कहते हैं, वो तीन चीज़ रिलीज करती है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन और म्यूकस। अब हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम क्या होता है, ये हमारे स्टमक में जो खाना आता है उसको एसिडिक मीडियम कर देता है। एसिडिक मीडियम करने से क्या होता है, जो खाने के अंदर हमारे बैक्टीरिया वगैरह आए रहते हैं ना, वो उनको क्या करता है, मार देता है, ठीक है। अब दूसरा पेप्सिन का क्या होता है, क्या होता है, जो हमारे खाने में प्रोटीन होता है उसको डाइजेस्ट करता है। ऊपर हमारा क्या डाइजेशन शुरू हुआ था, उसने स्टार्च को शुगर में चेंज किया था, यहाँ पे प्रोटीन को पेप्सिन में चेंज कर देता है। प्रोटीन पूरी डाइजेस्ट नहीं होती बच्चों यहाँ पे, ठीक है, कुछ पार्शियली पार्ट डाइजेस्ट होता है। तो दो काम बता दिए मैंने आपको, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम बता दिया, पेप्सिन का काम बता दिया। उसके बाद अगला काम है म्यूकस का। म्यूकस का काम क्या होता है, देखो ये जो हमारा स्टमक होता है ना, यहाँ पर ये स्टमक, स्टमक की ये जो वॉल होती है ना, यहाँ पर म्यूकस होता है। म्यूकस एक चिपचिपा सा पदार्थ होता है। तो जब यहाँ पर एसिड रिलीज होता है ना, तो क्योंकि एसिड है ना तो हार्मफुल तो है ही है, नॉर्मल रिलीज होता है तो ठीक है, अच्छा है हमारे लिए, लेकिन ज़्यादा रिलीज हो जाए तो नुकसान होता है, ठीक है। तो ये जो एसिड रिलीज होता है इससे स्टमक की वॉल को कोई नुकसान ना पहुँचे, तो म्यूकस जो है ना इसकी वॉल के किनारे किनारे होता है, ताकि स्टमक हमारा बचा रहे, उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो अब क्या बताया मैंने आपको कि यहाँ पर आपने ये देख लिया कि म्यूकस का काम, ठीक है। अब म्यूकस ने उसमें क्या किया, उसको एसिड से बचा लिया। अच्छा देखो, कई बार है ना जो बड़े होते हैं उनमें अधिकतर आपने सुना होगा कि उनको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। वो एसिडिटी की प्रॉब्लम क्यों होती है? क्योंकि ज़्यादा एसिड जब उनकी बॉडी में रिलीज़ होने लग जाता है तो एसिडिटी हो जाती है। तो उसके लिए हम चैप्टर टू में डिस्कस करेंगे। वैसे इसमें क्या होता है, एंटासिड होता है जिसको यूज़ करके एसिडिटी को ख़त्म किया जा सकता है। मतलब ठीक है, एसिड ठीक ठाक रिलीज़ हो तो हमारे लिए अच्छा है, लेकिन ज़्यादा रिलीज़ हो जाए तो वो भी हमारे लिए नुकसानदायक है, ठीक है। चलो अब आगे जो है हमारा फूड स्टमक से कहाँ जा रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो वो जा, जिस मसल्स के थ्रू जा रहा है, रिलीज़ हो रहा है, उसके उसे हम बोलते हैं स्पिंचर, ठीक है। तो ये आप याद रखना। अब यहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुँच गया। अब भाई स्मॉल इंटेस्टाइन में ही जो भी हमारा प्रोटीन, विटामिन, फैट है, ये सब कुछ यहाँ डाइजेस्ट होगा। तो अभी तक तो आपने इतना इतना छोटा छोटा सी चीज़ पढ़ा, अब इसमें काफ़ी कुछ कॉम्प्लेक्स है, ध्यान से समझोगे तो चीज़ें समझ आएगी, ठीक है। चलो ध्यान से बिल्कुल समझना और नोट करते रहो चाहे। देखो अब यहाँ से हम स्टमक में जो फूड एंटर हो रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन में, वो हमारा सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पार्ट होता है एलिमेंट्री कैनाल का, जो हम स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं, लॉन्गेस्ट पार्ट होता है हमारा एलिमेंट्री कैनाल का, ठीक है। इसकी लेंथ जो है बड़ी होती है लेकिन वृत्त छोटी होती है। अच्छा, अब ये अलग-अलग एनिमल्स में अलग-अलग होती है। जैसे हर्बीवोरस होते हैं ना, हर्बीवोरस में जो घास वगैरह खाते हैं, तो इनकी घास में क्या होता है, सेल्यूलोज होती है। तो सेल्यूलोज जो है उसको पचाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन बहुत लंबी होती है, ठीक है। ये याद रखना ये क्वेश्चन, हर्बीवोरस की स्मॉल इंटेस्टाइन बहुत लंबी होती है क्योंकि वो ग्रास वगैरह खाते हैं जिसमें सेल्यूलोज होता है और सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करना मुश्किल होता है, इसलिए, ठीक है। और जो मीट वगैरह खाते हैं उनमें जो है कार्निवोर्स जैसे कि टाइगर वगैरह, इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी होती है क्योंकि यह ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है। इतनी बात क्लियर हो गई इस बारे में। चलो आगे हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का डाइजेशन शुरू हो रहा है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो है कंप्लीट डाइजेशन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में किस किस का, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट का, ठीक है। तो सबसे पहले ये क्या रिसीव करता है, ध्यान दो, स्मॉल इंटेस्टाइन के खुद के पास कुछ खास नहीं होता है, पर डाइजेशन सबसे ज़्यादा ये करता है, लेकिन ये दूसरों से मांग मांग के करता है। तो देखो ये क्या रिसीव करता है, लीवर और पेनक्रियाज से रिसीव करता है कुछ सीक्रेशन, लीवर और पेनक्रियाज से। देखो डायग्राम में यहाँ से ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये लीवर से, ठीक है, और किससे, पेनक्रियाज से। यहाँ देखो ये पेनक्रियाज आपको दिख रहा है ना, पेनक्रियाज से, इनसे जो है सीक्रेशन लेता है और फिर फूड को डाइजेस्ट करता है। तो ये भी प्रोसेस है, आप इसको देखो तब चीज़ समझ आएगी।
कहाँ पहुँचे थे हम? लीवर, ठीक है, पेनक्रियाज से और लीवर से। अच्छा, लीवर अगली ग्लैंड है और पेनक्रियाज अगली ग्लैंड है हमारी, ठीक है। चार ग्लैंड है, चारों ग्लैंड का आपको पता होना चाहिए। थर्ड ग्लैंड लीवर ले लो और फोर्थ ग्लैंड पेनक्रियाज। तो लीवर हम ह्यूमन बॉडी की सबसे बड़ी ग्लैंड है। आपसे अगर कोई पूछे सबसे सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी है ह्यूमन बॉडी की, तो वो है लीवर, ठीक है। तो उसके बाद जो है फूड जो है हमारे स्टमक में आया था वो पहले तो एसिडिक था, ठीक है। पहले तो इसको एसिडिक को क्या करना है, एल्कलीन करना है, मतलब बेस करना है। और इसको बेस करने का काम कौन करता है, पेनक्रियाटिक एंजाइम, जो कि कहाँ से मिलता है, पेनक्रियाज से। समझ आ गई बात। पहले फूड को इन्होंने बेसिक कर दिया, किसने, पेनक्रियाज से एक एंजाइम आया था उसने, ठीक है, जो जिसको हम क्या बोलते हैं, पेनक्रियाटिक एंजाइम। यहाँ पे दो चीज़ों का रोल ध्यान से समझना, पेनक्रियाज का और लीवर का। सबसे पहला पेनक्रियाज का रोल है, फिर पेनक्रियाज का और रोल है। सबसे पहला रोल था उसने एसिडिक को क्या कर दिया, बेसिक कर दिया, ठीक है। उसके बाद बाइल जूस सिक्रेट करता है लीवर। लीवर क्या सिक्रेट करता है, बाइल जूस। अब ये बाइल जूस क्या करता है, जो फैट होता है ना, फैट बहुत हार्ड पावर में होता है, बहुत मोटा सा होता है, ठीक है, जिसको वो फैट लार्ज ग्लोबुलर्स बोलते हैं, मतलब बहुत भारी होता है। उसको क्या करता है, वो ऐसे पचता नहीं है, उसको तोड़ने के लिए उसके अंदर जो है कुछ एंजाइम्स जाने डालने पड़ते हैं। तो वो बाइल जूस जो है बाइल साल्ट डालता है और इससे क्या करता है, वो फैट के ग्लोबुलस जो बड़े-बड़े टुकड़े होते हैं उसको तोड़ने में मदद करता है। समझ आ गई इतनी बात। This is similar to the emulsified action of the soap on the dirt. जैसे साबुन से हम कपड़े साफ करते हैं ना, इसी तरीके से वो आता है और उसको फैट को धो धो के धो धो के छोटा कर देता है, ठीक है। इसको हम चैप्टर फोर में पढ़ेंगे कैसे कपड़ा साफ करता है साबुन, ठीक है। अब अगला देखो, पेनक्रियाज जो है पेनक्रियाटिक जूस निकालता है, तो उसके अंदर क्या होता है, एंजाइम। एक ट्रिप्सिन होता है। ट्रिप्सिन क्या डाइजेस्ट करता है, याद रखो पेनक्रियाज में एक एंजाइम है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, ट्रिप्सिन, जो कि किसको डाइजेस्ट करता है, प्रोटीन को। अगला है लाइपेज, जो कि किसको डाइजेस्ट कर रहा है, फैट को। बात समझ में आ गई। इस तरीके से ये तो सारा उन्होंने जो ग्लैंड से लिया वो डाइजेस्ट कर लिया। उसके बाद जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन है ना, उनकी वॉल में एक ग्लैंड होती है, उनमें क्या होता है, इंटेस्टाइनल जूस निकलता है। मतलब इंटेस्टाइन भी थोड़ा बहुत अपना फ़र्ज अदा कर देती है, तो थोड़ा सा जूस निकाल देती है और वो जूस से वो एंजाइम जो होते हैं, जो उनके जूस में प्रेजेंट होते हैं ना, वो जो प्रोटीन डाइजेस्ट हुआ है, फैट डाइजेस्ट हुआ है, कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट हुआ है, इन सबको किसमें चेंज कर देता है, प्रोटीन को अमीनो एसिड में, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट को और ग्लूकोज में, फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। समझ आया? प्रोटीन को अमीनो एसिड में, मतलब ये लास्ट प्रोडक्ट है, इसके बाद इसको कोई डाइजेशन की जरूरत नहीं है, सीधे हमारे ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में चला जाएगा।
कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में, फैट फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। बच्चों ये वैसे तो आपको शायद समझ आ गया होगा, जैसे मैंने समझाया, आपने मेरी वीडियो को नहीं समझ आए दो बार, तीन बार, चार बार इस पोर्शन को देखना जहाँ नहीं समझ आए, उसके बाद एक बार अपनी बुक रीड करना, फिर वीडियो को देखना। एक बार वीडियो देख ली, बुक रीड करो, फिर वीडियो को देखो, मेन मेन पॉइंट्स अंडरलाइन करो, अपने नोट्स बनाओ, ज़रूर समझ में आ जाएगा। तब भी ना समझ आए तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि मैम जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसका एक फ़्लो चार्ट बनवा दो, तो मैं इसका आपको फ्लो चार्ट प्रोवाइड करा दूंगी जिससे आप चीज़ों को ईजीली समझ लोगे। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अब डाइजेस्ट तो हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में आखिर डाइजेस्ट हुई चीज़ों को आगे भी लेके जाना है। आगे लेके जाने का कौन कर, काम करता है? ब्लड वेसल्स करती हैं। ठीक है, तो अब वो ब्लड वेसल्स तक लेके जाएगा कौन? तो जो स्मॉल इंटेस्टाइन, समझ लो ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जैसे हमारी उंगलियां होती है ना, कुछ इस तरीके से उंगलियों के जैसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, और ये मतलब उंगलियों की तरफ फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है। इसमें क्या होती है, ढेर सारी कैपिलरीज होती है। कैपिलरीज या हम बोल देते हैं ब्लड वेसल्स, इतनी पतली होती है ना, वो इतनी पतली होती हैं कि वो जितना भी हमारा अमीनो एसिड है और ग्लाइकोजन है, मतलब जो भी हमारा फूड डाइजेस्ट हुआ है उसको सबको एब्जॉर्ब कर लेती है और किसको भेज देती है, ब्लड वेसल्स को। ठीक है, तो यहीं पर लिया, यहाँ पे यही लिखा हुआ है, जो इनर लीनिंग होती है स्मॉल इंटेस्टाइन की, उसमें बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, विली बोलते हैं। ठीक है, क्वेश्चन आता भी है कि स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन एरिया ज़्यादा क्यों होता है, तो उसमें विली होती हैं जो कि एब्जॉर्प्शन सरफेस को ज़्यादा करती हैं, और ये विली जो है उसको एब्जॉर्ब करके ब्लड वेसल्स को भेजती हैं। ब्लड वेसल्स हमारी पूरी बॉडी में ब्लड के थ्रू भेजता है, है ना। इस तरीके से हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है और टिश्यूज़ जो भी हमारे डेड हुए रहते हैं वो न्यू बनते हैं। अब हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन का काम, खाना पच गया। अब बचा हुआ है अनडाइजेस्टेड फूड, मतलब खाना में से जो हमारी वेस्ट चीज़ें हैं, ठीक है, वो अनडाइजेस्टेड फूड कहाँ चला गया, लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में कोई डाइजेशन नहीं होता, वो सिर्फ ये वाटर को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, तो ये वाटर को एब्जॉर्ब कर देता है और उसके बाद जो वेस्ट होता है वो हमारी बॉडी के एनस के थ्रू बाहर निकल जाता है। और क्या होता है, ये हमारी बॉडी में एक प्रोसेस होती है ना कि जब हमें ज़रूरत लगती है तब हम उसको बॉडी के बाहर निकालते हैं, वरना जब तक वो स्टोर करके रखता है। तो टाइम टाइम पे उसको बाहर निकालने का, रेगुलेट करने का काम जो है एनल स्फिंक्टर करता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो एनस स्फिंक्टर करता है। तो एनस कहाँ है, आप देखो ये लास्ट में है। तो इस तरीके से एनस जो है वेस्ट को बाहर निकाल देता है। आई होप डाइजेस्टिव सिस्टम समझ आ गया। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट कवर करेंगे। ठीक है, अगर नहीं समझ आया दो बार वीडियो देखना, बुक दो बार पढ़ना, अपने नोट्स बनाना, तब भी नहीं समझ आया तो मुझे बताना, मैं आपको फ्लो चार्ट के थ्रू ये डाइजेस्टिव सिस्टम करा दूंगी। ठीक है, और वीडियो को लाइक करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और आपके चैप्टर ऐसे रेगुलर आगे समझाती रहो और जल्दी से क्वेश्चन आंसर्स भी करा दूँ। ठीक है।
तो छोटा सा पार्ट इसलिए ताकि इसको अच्छे से करो। अभी बहुत टाइम है, अगर आप डेली इतना भी करोगे ना तो फाइनल तक आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जानी है। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.